हाई फ्रेंस वेलकम वेक ठो माई यूट्यूब चैनल फ्रेंस आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप फंगल इंफेक्शन से किस परकार से चुटकार आपा सकते हैं फ्रेंस वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लीजे और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज मेरी इस वीडियो को लाइक जरूर करें आप बढ़ते हैं वीडिय से भी काफे परेशान रहते हैं आईए आपको बताते हैं कि किन चीजों का इस्तमाल करने से आप fungal infection से बस सकते हैं आज इस वीडियो में में आपको कुछ एसे घरेल उपाई बताऊंगे जिसकी इस्तमाल से आप fungal infection से छुटकारा पा सकते हैं पहला उपाय ये बेकिंग सोडा स्केल फंगल इंफेक्शन को दूर करने में बेकिंग सोडा बड़ा कार करें ये फंगल की activity को खतम कर रहा दिलाता है बेकिंग सोडा को पानी में mix कर थोड़ी देर के लिए मसाज करें और बाद में शेंपू के बजाए सीर को साधे पानी से दोले इससे आपको बहुत रहात मिलेगी दूसरा है विनेगर फंगल इंफेक्शन को दूर करने के लिए आप एपल विनेगर का भी इस्तिमाल कर सकते हैं विनेगर इंफेक्शन पेदा करने वाले बेक्टेरिया को खदम कर देता है आपको इसका इस्तेमाल किस प्रिकार करना है सबसे पहले आपको एपल विनेगर को पानी में मिला लेना है और फिर धीरे धीरे इसे इंफेक्शन वाले जगे पर लगाना है इससे आपको बहुत ज़्यादा फाइदा होगा अगला उपाई है एलो वीरा जेल एलो वीरा जेल को संजीवनी जड़ी बुटी भी कहते हैं क्या आपको पता हैं कि सीर में होने वाले इन्फेक्शन को दूर कनने में एलो वीरा जेल काफे कारगर है यहाँ आपको जरन खुजली और रेशेट से रहत भी दिलाता है इंफेक्शन होने पर बालों की जड़ों में एलोविरा जेल 30 मिनीट तक लगा कर छोड़ दे जल्दी ही आपको इस समस्या से मुक्ते मिल जाएगी और आपको असर अपने आप दिखना शुरू हो जाएगा अगला अपाई ही ट्री ट्रिक ऑईल यहाँ आपकी बहुत ज़दा साइता करता है फंगल्स इंफेक्शन में ट्री ट्रिक ऑईल को फंगल इंफेक्शन की समस्या को कुछ समयमें ही दूर कर देता है आपको ट्रेटरिक ओयल को बदाम के तेल के साथ मिलाकर इंफेक्शन वाली जगे पर लगाना है इंफेक्शन से आपको तुरंत रात मिलेगी यहाँ आप डेली कर सकते हैं इसमें आपको कोई प्रोब्लम नहीं होगी यहाँ आपके इंफेक्शन से चुटकारा दिलाने में आपकी बहुत ज़्यदा साहिता करता है अगला है नीम की पत्तियां बारिश के मौसम में होने वाले फंगल इंफेक्शन नीम की पत्तियों से भी दूर किया जा सकता है इसके लिए घर में नीम की पत्तियों का पेस्ट बना ले और उसमें थोड़ा सा नीबु का रस और थोड़ी हल्दी मिना ले इस पेस्ट को आप बालों की जड़ों में 30 मिनी तक लगा कर छोड़ दे जल्दी ही आपको infection से चुटकारा मिलेगा और अगर आपके सिर में जुय है तो वो भी खतम हो जाएगी अगला उपाई है हल्दी एक चमच हल्दी आपको कहीं तरह की तोचा रोगों से निज़ा दिला सकती है यदि आप हल्दी में शेहत मिलाकर पेस्ट बनाकर infection वाली जगह पर लगाए तो चल्दी ही आपको इससे मुक्ती मिल सकती है तो देखा फ्रेंज आपने यह थी मेरी आज की वीडियो उमीद करती हैं आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल भी न भूले थैंक्यू फ्रेंज मिलते हैं बकली वीडियो में तब तक के लिए बैबाई